Hi friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स आप लोग कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आप लोग को पता चल ही गया होगा आज की वीडियो का टॉपिक क्या है, छोटे बच्चों से बच्चों का कलर हम कैसे फेयर करें, बच्चों को हम गोरा कैसे करें, उनके अनचाहे बालों को कैसे हटाएं। ये तो ये टॉपिक तो ठीक है, बच्चों के बॉडी से, बच्चे के शरीर से हम अनचाहे बालों को कैसे हटाएं, मगर बच्चों को हम गोरा कैसे करें ना, ये टॉपिक मेरे को बिल्कुल भी नहीं पसंद है और इस टॉपिक में मैं वीडियो बनाना भी नहीं चाहती हूँ। फिर भी लोगों ने बहुत सारे कमेंट मुझे आते हैं कि दी प्लीज़ बताओ कि बच्चे का कलर डार्क होता जा रहा है, उसे कैसे गोरा करें, मेरे बच्चे का कलर बहुत ज़्यादा डाउन है, उसे गोरा करने के लिए कोई रेमेडी बताओ। तो चलो ठीक है, आज मैं आपको बताती हूँ जो मैं अपने बच्चों के ऊपर यूज करती हूँ, जिससे आपके बच्चों का कलर भी फेयर होगा। कलर फेयर होगा का मतलब कि जो आपके बच्चे का कलर है वो वो आ जाएगा। मैं यहाँ ये नहीं कहूँगी कि बच्चे बहुत गोरे हो जाएंगे, यार बच्चे हैं, बच्चों को बच्चे जैसे रहने दो, बच्चे खेल रहे हैं खेलने दो, बच्चे की भी लाइफ ना बचपन वाला जो है ना जी लेने दो। बड़े होने के बाद उनके पास तो टेंशन ही टेंशन रहेगी, और अभी से आप उनके अंदर ये डाल दोगे कि आपका कलर बहुत ज़्यादा डार्क है, आपको मुझे कलर फेयर करना है, आप ये उपटन लगाओ वो लगाओ, तो बताओ उनके अंदर एक हीन भावना आ जाती कि हम खूबसूरत नहीं है। और फिर वही ना धीरे धीरे बड़े होते हैं तो फिर उनके अंदर ये आता है कि वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, उसका कलर डल है, डाउन है। तो मगर अभी जो टाइम उनके पास है इंजॉय कर लेने दो, बचपन जी लेने दो, क्योंकि बचपन चला जाता है ना तो फिर वो वापस नहीं आता है, ठीक है। फिर भी हर माँ यही चाहती है कि मेरा बच्चा सबसे खूबसूरत दिखे, मेरे मेरे बच्चे की स्किन बिल्कुल सॉफ्ट रहे, स्मूथ रहे, फेयर दिखे। बच्चे की हर माँ की ये चाह होती है। मैं भी एक माँ हूँ, मैं भी यही चाहती हूँ। तो हम लोग का फ़र्ज क्या बनता है कि बच्चे की केयर करना, बच्चे की स्किन का केयर करना, ठीक है। स्किन केयर कैसे कर सकते हो, जैसे आपने बच्चे की मसाज किया, आप बच्चे की रोज़ मसाज करते हो, तो मसाज करने के बाद बच्चे को ऐसे नहीं छोड़ना है कि बच्चे को मसाज करके, ऑयल मसाज करने के बाद अपने बच्चे को छोड़ दिया धूल मिट्टी में खेलने के लिए। बच्चा धूल मिट्टी में खेलेगा, फिर वो धूल होगी, मिट्टियाँ होंगी, बच्चे की स्किन पे चिपक जाएंगी और वो धीरे धीरे चिपक चिपक एक मोटी लेयर बन जाएगी, जिसे आप मैल कह सकते हो, ठीक है। और फिर वो निकलती नहीं है और बच्चे का कलर भी डार्क होता चला जाता है, बच्चे का जो कलर होता है वो खो जाता है धीरे धीरे। तो आपको करना क्या होता है, जैसे आपने ऑयल मसाज किया तो दस बीस मिनट के बाद आपको बच्चों को गुनगुने पानी से नहलाना है। गुनगुना पानी ये होता है नॉर्मल पानी, ठीक है, बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो, गुनगुने पानी से आपको बच्चे को नहलाना है। और नहलाने के बाद अब ये नहीं कि आप पाउडर ले लो, लोग सोचते हैं कि ना बच्चे के ऊपर खूब सारा पाउडर हम डाल देंगे तो बच्चे का कलर फेयर हो जाएगा। पाउडर से कभी भी बच्चे का कलर फेयर नहीं होता है। मैंने अपने तीनों बच्चों में कभी भी पाउडर का यूज नहीं किया है। जब उनकी स्किन पे रसस होते हैं या छोटे छोटे दाने निकल आते हैं तो मैं पाउडर का यूज करती हूँ। मुझे ये लगता है कि पाउडर हम लगाएंगे तो बच्चे की स्किन पे जाके वो चिपक जाता है और जिससे और भी गंदगी जमा हो जाती है, ठीक है। तो बच्चे के बॉडी पे पाउडर कम से कम यूज करो, ठीक है, पाउडर। तो चलिए आज मैं आपको एक ऐसा face pack बताती हूँ, आप इसे गैप करके भी कर सकते हो, रोजाना भी कर सकते हो, अगर आपका बच्चा इसे अपनी बॉडी पे लगवा ले तो। क्योंकि बच्चों की जो एज होती है ना, दो साल से तीन साल के जो बच्चे होते हैं ना, वो कभी भी उपटन या face pack नहीं लगवाते हैं, ठीक है। अगर आपका बच्चा छः महीने से छोटा है तो आपको इसे यूज नहीं करना है, जो मैं बता रही हूँ, मतलब एक साल के अंदर का आपका बच्चा है तो इस उपटन को आप यूज ना कीजिएगा। पता नहीं आपके बच्चे की स्किन को ये सूट करे या ना करे, हर बच्चे की स्किन अलग होती है। और आपको रात में अगर आप अपने बच्चे के फेस पे, बॉडी पे हल्का सा बादाम ऑयल जो होता है उसमें केसर डाल के आपने मसाज कर दोगे ना, तो आपके बच्चे का कलर धीरे धीरे फेयर होने लगता है। जो बच्चे का नेचुरल कलर होता है वो आने लगता है। और रात में कोई धूल मिट्टी तो पड़ने वाली नहीं, क्योंकि बच्चा धूल मिट्टी में खेलेगा नहीं, ठीक है। तो आपको जो भी आपके बच्चों की स्किन को ऑयल सूट करता हो, बादाम, बादाम ऑयल, कोकोनट ऑयल, जैतून का तेल, तिल का भी तेल आप यूज कर सकते हो। ये कलर को फेयर करता है, स्किन को सॉफ्ट स्मूथ बनाता है। अगर आप इस ऑयल से, और आपको आपके बच्चे के लिए कोई भी लोशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मॉइस्चराइजर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई बेबी क्रीम की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो चलो फटाफट देख लीजिए, वीडियो पसंद आएगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और बच्चों की जो लाइफ है ना, जीने दो, खुल के जीने दो यार।
सबसे पहले मैंने एक बाउल लिया है। बाउल में अब मैं यहाँ लूँगी बादाम पाउडर। मैंने घर पे ही ग्राइंड करके बना करके रखा है। जब भी मैं अपने बच्चों पे कोई भी रेमेडी यूज करती हूँ, मतलब लगाती हूँ ना तीनों बच्चों पे, तो ये बादाम पाउडर ज़रूर ऐड करती हूँ। ये रंगत भी निखारता है, कलर को फेयर करता है, स्किन हेल्दी बनाता है और हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, ठीक है। अब हम जो ऐड करेंगे, बेसन लेंगे वन स्पून। आप चाहो तो गेहूं का आटा भी ले सकते हो या आप दोनों ले सकते हो। दोनों आपकी स्किन के लिए, मतलब आपके बच्चे की स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, चाहे बालों को हटा देता है, कलर को फेयर करता है, साथ ही साथ धूल मिट्टी गंदगी जो जमा होती है, डेड स्किन जो होती है उसे निकाल देता है, क्लीन कर देता है, ठीक है। बेसन मेरा थोड़ा सा वाइट दिख रहा होगा क्योंकि मैंने फ्लैक्स ऑन किया है मोबाइल का, जिसकी वजह से वो वाइट दिख रहा है। घर का है, मार्केट का नहीं है। और मार्केट को होता तो थोड़ा ज़्यादा आपको येलो दिखता है, मगर ये घर का है तो लाइट येलो है, कोई मिक्स नहीं इस बेसन में, बिल्कुल मतलब नेचुरल बेसन आप कह सकते हो। मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ हल्दी, और ये चुटकी भर हल्दी कौन सी हल्दी है, कस्तूरी हल्दी है। मैं घर में जो खाने वाली हल्दी होती है उसका यूज बिल्कुल भी नहीं बच्चों की स्किन पे करती हूँ, ठीक है, क्योंकि इसमें कलर मिक्स होता है, हो सकता है बच्चों को रसस हो, दाने हों, ठीक है। आपको कस्तूरी हल्दी लेना है, कस्तूरी हल्दी नहीं तो आप, आप अगर आप चाहते हो कि वाकई आपके बच्चे का कलर फेयर हो तो आप कच्ची हल्दी का भी यूज कर सकते हो। अब मैं यहाँ जो ऐड कर रही हूँ, मैं बादाम ऑयल डाल रही हूँ। आप चाहो कोकोनट ऑयल डाल सकते हो या जैतून का तेल भी आप डाल सकते हो। जो भी ऑयल आपके बच्चे को सूट करता हो आप डाल सकते हो। वन स्पून मैंने इसको भी डाल दिया है।
ऐड करूँगी वो लूँगी एलोवेरा जेल। आप फ्रेश लोगे बहुत अच्छा होगा। अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो आपको फ्रेश लेना है, एक साल के अंदर का बच्चा है तो आपको एलोवेरा जेल नहीं लेना है। हो सकता है आपकी स्किन, उसकी स्किन को सूट करे या ना करे। एलोवेरा जेल होता है ना, अगर आपके बच्चों पे कोई भी स्पॉट्स हों, कोई भी रसस हों तो वो प्रॉब्लम दूर हो जाती है। अब मैं यहाँ जो ऐड करने जा रही हूँ ये मलाई वाला दूध है। ठंडा दूध लेना है आपको, हल्का, मतलब गर्मियों का मौसम है तो थोड़ा ठंडा दूध हो, मलाई वाला हो, चिकना जिसे कहते हैं, हल्की मलाई हो, दूध हो। इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और मिक्स आपको काफ़ी अच्छे से करना और फिर इसे आपको रख देना है दस मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए कि हर चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए उसमें। फिर आपको लगाना कैसे वो भी मैं आपको बताती हूँ। इसे आपको एक दिन गैप करके लगाना है, रोज़ आपका बच्चा लगवाता है तो भी अच्छी बात है। और मसाज करने के बाद आपको इसे लगाना है। बच्चों को तेल से मसाज कीजिए, उसके बाद इसे आप लगाइए। और लगाने का तरीका वही है, उपटन की तरह आपको इसे लगाना है, face pack की तरह नहीं लगाना, पूरे बॉडी पे आपको लगाना है, जिससे बच्चे के अनचाहे बाल भी चले जाएं, जो डेड स्किन जमा होती है वो भी क्लीन हो जाए। धूल मिट्टी गंदगी मैल होती है ना, वो किसी साबुन सोप या बॉडी वॉश से नहीं जाता है। जब तक आप बच्चे के ऊपर कोई उपटन नहीं लगाओगे तब तक आपके बच्चे की जो ऑयल मसाज की हो वो ऑयल अच्छे से नहीं क्लीन हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, बच्चे के फेस पे लगा दीजिए, face pack की तरह लगा के छोड़ दिया। उसके बाद आप उसके पूरे बॉडी पे लगाइए, हाथ पैर घुटने पे, बैक पे, पेट पे, और हल्के हल्के हाथों से मसाज कीजिए, सर्कुलेशन मोशन में मसाज कीजिए। इससे ये होगा ना, जो आपके बच्चों की स्किन होगी ऊपर की डेड स्किन वो निकलेगी और बच्चे के जो रोएं होते हैं पूरे बॉडी पे वो इकट्ठा होंगे, वीक होंगे। जब आप मसाज करोगे हल्के हल्के हाथों से तो वो वीक होके जड़ से निकल जाएंगे। और फिर उसके बाद आपको अपने बच्चों को नहला देना है। आप चाहो तो सोप यूज करो, चाहे तो ना यूज करो, वैसे गैप करके ही बच्चों के फेस या बॉडी पे सोप का यूज किया करिए। चलती हूँ, वीडियो पसंद आएगा कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताइएगा। वीडियो बहुत अच्छा हुआ।